कर दोस्तो आज का टापिक क्या साथ साल के बाद सीवी वाँक्त हाई मेरें को फोण करके पूस्तह है मेरा एकाॉंट में सेटलमेंट है राइड-ॉप है सहकत सपारों काउनर पर रिमूआप हो जाएगा You इस आवाल मेरों को हर दिन कॉमेंट करके भी पूछते हैं मेरे एक कास्टमार जिरोंने एस बैसे लोन लिये थे और उन्होंने मेरे पास आये थे उनका सिविल रिपोर्ड रिक्टिपेशन करने के लिए उनका एस बीआई में लोन सेटलमेंट था बहुत मेहनत करने के बाद आठ माहने बाद वह से डिमांड लेटर मेला है पेमेंट करने के लिए और उनका पेमेंट करना था पांच लग से ज्यादा जहां पे उन्होंने लोन लिया था देर लग के आसपास तो इतना ज्यादा वहां पेमेंट करना था उनके लिए पेमेंट करना थोड़ा डिफिकल और आपका साथ सल होने वाला है तीन माईने के अंदर में मैं ब्रांच मेनेजर का बात नहीं कर रहा हूं सायद किसी एजीम ने जो डियोन ओफिस में बैठता है कलेक्शन डिपार्टमेंट में उन्होंने इन्फरमेशन उनको दिया है मैं कस्टमर को बता हूं अब तीन माईन साथ साल के बाद नेगेटिव स्टैटास अकाउंट से रिमूव हो जाता है बहुत फेमास यूट्यूबर है उनका यूट्यूब में अच्छा का सा सब्सकाइबर है व्यूवर भी बहुत अच्छा है पतनी उनको यह इंफरमेशन कहां से मिला है अब गूगल में सार्च कर सब्सक्राइबर हो जाएगा इक्विफेक्स.com टांजुनियन.com एक्स्पिडियान जहां पर यह इस बता है कि साथ साल बाद दस साल बाद डिलिक्वेंट अकाउंट जिस दिन से होगा वो रिमूव हो जाएगा वो डेटा पुरा रिमूव हो जाएगा सिर्भ नेगेटिव का काम कर रहा हो जहां पर हजरों कस्टरमार का रिपोर्ट देखा हो जिनका सिविल रिपोर्ड में सिर्फ साथ साल नहीं दस साल पन्रह साल बीस साल का पुराना अकांट है जहां पर निगेटिव स्टैटास है। सिर्फ लास्ट येर में कडिब 100 कस्टमार का रि contradiction किया हो। जिनका रिपोर्ड में 10 सल का Pourणा settlement या तो write-up status तह ओरडिू था। और हम लोग payment करवा के उस account को rectification करवाया है। Settlement Right-up को रिमूप किया है, हट टाइम, जिस बैंक से लोन लिया है, वही बैंक का डीटल सो करता है, सिभी लीपोट में ऐसा नहीं है, कभी-कभी ऐसा दिखाया गया है, कि जिस बैंक से लोन लिया है, वह अकौन्ट सोल्ड हो गया है, दूसरा कोई इसे डी कॉंस्ट्रक्शन कमपानी में जैसे किiyor Ka swoim Elias ऐसा कांस्ट्रक्शन कम्पानी में में भी कभी कभी बैंक बैंड लौन को सेल कर देता है वहाँ पे भी हम लोग payment करवा के उस settlement right of remove किया है और उस status को हम लोग remove किया है ना कि पूरा account remove हुआ है account जैसे की तैसे ही है सिब account को standard way में हम लोग close करवा है settlement right of status remove हुआ है जिसके बाद उनको loan भी मिल चुका है 7 साल या तो 10 साल के बाद भी account से negative status remove नहीं होता है या तो account remove नहीं होता है इसका proof भी मैं आपको दिखाएंगे आपके पास ऐसा कोई information रहे जो इंडिया में ऐसा कोई system है credit bureau का या तो RBI से ऐसा कोई guideline है जो 7 सल के बाद या तो 10 सल के बाद negative status नहीं रहेगा इस type कोई information रहेगा तो आप comment करके जूरूर बताईए उस information का link हमें भेजिए तक हमें knowledge मिले और मेरा जो audience है उनको बता पाए उनको भी help होगा और मैं जिस customer को अभी payment करवा के सही कर रहा हूं वह भी payment किये भीना हम लोग उसको सही कर पाएंगे मागर ऐसा नहीं होने वाला है अभी तक तो ऐसा कोई system इंडिया में नहीं है कि यहां पर और एक सवाल है कोई कोई customer यह पूचता है मेरा settlement account पुरा रहेगा तो मेरे को loan मिलेगा हां कभी-कभी मिलता है एक SBA का manager कुछ दिन पहले customer को मेरे पास भीजेते जहां पर उनका तीन settlement account था दो personal loan account था settlement और एक credit card में settlement था bank manager मेरे को यह बता है कि दो settlement account जो है personal loan का उसका अब रिमूब करवा दीजिए settlement और credit card जो है जो doctor था बहुत बड़ा surgeon था उनका EDFC bank से housing loan मिला था और एक कोर से ज्यादा housing loan मिला था उनका एक write-off था credit card में इस बेगे credit card में जो credit card कभी उन्होंने यूज भी नहीं किया था फिर उनको loan मिला था क्योंकि यहां पर एक प्रोफाइल बहुत अच्छा था इसलिए साइध EDFC bank कंसिडर कर लिया है हार किससे में ऐसा कंसिडर नहीं करते हैं मैंने दस सल पहले serum housing finance में as a business associate काम करते थे जहां पे मैं home loan loan against property का काम करते थे वहां पे personal loan settlement रहने से भी loan मिलता था credit card settlement रहने से भी loan मिलता था मागार home loan का rate of interest था 15% मैं फिर बता नहीं 15% और loan against property का rate of interest था 18% जहां पे आपको unsecured loan मिल जाएगा 10-12% में वहां पे secured loan दे रहा है 18% में सोचो सिब settlement रहने से इतना ज्यादा rate of interest ले रहा है loan against property में तो आपका कोई settlement पुराना रहे थोरा पैसा दे के उसको settlement को remove करवा लिजे था कि बहुत कौम rate of interest में आपको loan मिल जाएगा आपको long time में बहुत बच्चत होगा चलिए अभी देखते है ओसार account जो 10-cell का पुराना account है credit report में negative status हो कर रहा है यहां पे मैं आपको दो report दिखाएंगे जहां पे 7-cell से पुराना account सो कर रहा है जहां पे negative status है पहला report 7-3 2020 में उठाए गया है यह थोरा पुराना report है क्योंकि मुखूल गया जी जिन्होंने उनका report दिए थे मेरेको training videos बानने के लिए इसलिए मैं उनका report दिखा रहा हूं और वहां पे आपको ऐसा account भी मिलेगा जो 10-cell का पुराना account है जहां पे negative status हो कर रहा है चलि 5,748 है यहां पे देखिए डेट open disbursed 17-7-2007 में और यह account में अभी भी status है written off देखिए principal amount 44,563 और write-up total amount 8,23,709 मैं और एक account आपको दिखा रहा हूं City bank का credit card 2003 में लिया गया है यहां पे देखिए credit facility status settlements हो कर रहा है मैं दूजरा और एक credit report आपको दिखाता हूं ताकि और भी प्रूब मिल जाए report उठाए गया है 5-1-2023 में और information height क्या हूआ है privacy के करण से यहां पर देखिए ICS bank bank का credit card है credit limit 1,17,000 का था current balance 1,5,185 देखिए यह account disbursement हुआ था 23-10-2000 में और आभी भी overdue हो कर रहा है यहां पर repayment history भी देखिए 900 days late payments हो कर रहा है यहां पर और एक account सो कर रहा हूँ ICS bank का credit card current balance 32,340 amount over due 4650 देखिए यह disbursement हुआ था 30-12-2005 में और यहां पर देखिए credit facility status return off तो आपको प्रूब मिल गया कि 10 साल बाद भी report में negative status negative account रह सकते हैं आपको प्रूब मिल चुका है कि civil report में साथ साल दस साल के बाद भी negative account रहेगा और हो सकते हैं जिन्दगी भर रह सकते हैं अभी बात आता है कैसे आप रिमूप करोगे settlement और return of status इसके बारे में मैं अलड़ी बोल चुका हूँ इसके बारे में जादा जान करी चाहिए तो settlement रिमूप करने के लिए यह वाला वीडियो देखिए इसके बाद भी आपको लगे नहीं मेरे यह difficult लग रहा है मेरे इतना time नहीं है इसको रिक्टिपेशन करने के लिए अब हमें भी contact कर सकते हैं मेरा टीम आपके लिए यह सारा काम करके देगा नीचे description में मेरा help line number है वहाँ पे contact कर लिजे वीडियो आचा लगे तो जुरूर लाइक कीजिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं ऐसा ही civil score related, loan related, finance related topic में regularly वीडियो बनाता हूं तक ही उस वीडियो का notification आपके पस चला जाएं वीडियो इन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि चला जाएं वीडियो आपके लादार् eravy है र्वाद अर्ष्यवड्ड़ कि अंरेम अर्ष्यवाद कि झाल झाल